हम सभी को मोटा पगम करना है और हेल्दी रहना है लेकिन ये सब डायट गोलिया और प्लांस के पहले साइन्स वेट लॉस के बारे में क्या कहता है सबसे पहली चीज एक्सरसाइज कोई भी फिजिकल फॉर्म की एक्सरसाइज ना केवल कैलरीज तुरंद घटाती है साइन्टेस ने ये भी देखा है कि आप जब सोते है आपका फैट भी घटता है एक्सरसाइज के दोरान आपकी बॉड़ी ज्यादा से ज्यादा कार्बोहेडरेट्स इस्तमाल कर लेती है और अगले 24 गंटे के लिए उन्हें रीप्लेज कर देती है और तब आपकी चरबी यानि फैट्स को चलने बोलने यहाँ तक की सोने के कार्या में भी इस्तमाल करती है कभी कोई भी भोजन स्किप ना करे खास कर ब्रेकफास्ट साइंस बताता है आप जब भी खुद को ज्यादा देर भोका रखते है तो आप में ज्यादा कैलरीज वाला खाना खाने की इच्छा बढ़ जाती है बजाए की हिल्दी खाने के नास्ता करने से आपके ब्लड में शुगर और हॉर्मोन्स के लेविल्स मेंटेंड रहते है जिससे आपके मेटाबॉलिजम यानि कैलरी बर्न करना ज़ोरो से काम करता है और पूरे दिन तक कैलरीज बर्न होती है ज्यादा प्रोटीन और लो फैट डेली प्रोड़क्स अपने डायेट में लेना भी लाबदायक है प्रोटीन के कारण बॉडी में PYY केमिकल रिलीज होता है जो आपके ब्रेन तक जाता है और आपको भूक लगने की फीलिंग को कम करता है अपने डायेट में सिर्फ 10% ज्यादा प्रोटीन और करने से आपका पेट लंबे समय तक भरा रहता है लो फैट डेली में कैल्शियम होता है जो आपके खाने के साथ पेट में बाकी फैटी एसिट्स के साथ मिक्स होता है और सूप जैसा पदार्थ बनता है जिसको पचाने में वक्त लगता है आपका शरील ये सूप जैसा पदार्थ बाहर फेकता है जिसके साथ मिक्स हुए फैट्स बाहर निकलते है सूप की बात चल रही है तो बता दू सूप भी बहुत बड़ा डाइटिंग सीक्रेट है आप जब आपके खाने के साथ पानी पी लेते हैं तो पानी जल्दी एब्जॉब हो जाता है आपके पेट में खाना तब तक डाइजेज भी नहीं हुआ होता जिस कारण आपके पेट की साइज अंदर से कम हो जाती है और आपको वापस भूक लगती है इसके बजाए आप खाने की सामगरी को ले उसे ब्लेंडर में डाल दे और मिक्स करे पथली चीजे पेट में एब्जॉब होने को वक्त लगता है जिस कारण आपका पेट भरा रहता है और आपको जल्दी भूक नहीं लगती अपनी कैलरीज गिनो स्टडी से पता चला है कैलरीज गिनने वालो में कैलरीज ना गिनने वालो के मुकाबले ज़्यादा इंप्रूब्मेंट दिखे ब्लैक कॉफी में 10 कैलरीज होती है और कैपचिनो में 100 कैलरीज आपको ये पता है तो अपना डायेट सही करने में आपको हेल्प मिलेगी आप ज्यादा खा कर भी कम कैलरीज कंजूम कर सकते हैं और ये आजीब लगेगा लेकिन आप अपने प्लेट साइज छोटा कर देते हैं तो आपके फूड इंटेक काफियाद तक कम होती है सडी से पता चला है 12 इंच के बज़ाए 10 इंच की प्लेट में खाना खाने से बॉडी का फूड इंटेक 22% से कम हो जाता है अगर खाना हमारे आखों के सामने दिखे हमारी बॉडी को पेट भरा रहने के बावजूद ज्यादा खाने की आदत होती है तो जितना कम खाना आपकी थाली में उतना अच्छा है नींद और तनाव पर भी आप कितना ज्यादा खाना खाते है ये डिपेंड करता है कम सोने और ज्यादा तनाव में आप ज्यादा खाना खाने लगते है और आपका वजन बढ़ जाता है कोई सवाल पूछना चाते हो तो कॉमेंट्स में लिखतो इस वीडियो को अपने दोस्तों और फैमली के साथ शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें थैंक यू